नमस्ते श्रूताओं आपके यूट्यूब चैनल हिंदी कहानी वाली में आपका स्वागत है प्रस्तोत है मन्नू भंडारी जी की कहानी इस्त्री सुबोधिनी प्यारी भेनों, ना तो मैं कोई विचारक हूँ, ना प्रचारक, ना लेखक, ना शिक्षक मैं तो एक बड़ी मामूली सी नौकरी पेशा घरेलू औरत हूँ, जो अपनी उम्र के 42 साल पार कर चुकी है लेकिन उस उम्र तक आते आते, जिन इस्थितियों से मैं कुजरी हूँ, जैसा एहम अनुभव मैंने पाया चाहती हूँ, बिना किसी लाग लग पेट के, उसे आपके सामने रखूँ, और आपको बहुत सारे खत्रों से आगहा कर दूँ अब सीधी बात सुनिये, सीधी और सच्ची मेरा अपने बहुत से प्रेम हो गया, वहाँ, आपके चेहरों पर तो चमक आ गई आप भी क्या करें, प्रेम कमभक्त है ही ऐसी चीज, चाहें कितनी ही पुरानी और घिसी पिटी क्यों न हो जाए एक बार तो दिल फड़क ही उठता है, चेहरे चम-चमाने ही लगते हैं खेर, तो यह कोई अन होनी बात नहीं थी, डॉक्टरों का नर्सों से, प्रोफेसरों का अपनी चात्राओं से, अफसरों का अपनी स्टैनों सैकेटरी से प्रेम हो जाने का हमारे यहां आम रिवाज है यह बात बिलकुर अलग है कि उनकी और से इससे प्रेम कम और शगल जादा रहता है शिंदे नए-नए तबादला होकर हमारे विवाग में आये थे बेहत खुशमिजाज और खुबसूरत आखों में ऐसी गहराई कि जिसे देख लें वे गोते ही लगाते रह जाए बड़ा शायराना अंदास था उनका और जल्दी ही मालूम पड़ गया कि वे कविताई भी लिखते हैं पत्र पत्रिकाओं में वे धड़ाधर छपती भी रहती हैं और इस छेत्र में उनका अच्छा खासा नाम है आयकर विवाक की अफसरी और कविताएं है ना कुछ बिमेल सी बात पर ये उनके जीवन की हकीकत थी मैं इस्थितियों और उम्र के उस दौर से गुजर रही थी जब लड़कियों में प्रेम के लिए विशेश प्रकार का लप-लप भाव रहता है बोड़ी मा तीनों छोटे भाई बैनों के लेकर गाउं में रहती थी और मैं इस महानगरी में कामकाजी महिलाओ के एक होस्टिल में ना घर का कोई अंकुष था और ना इस बात की संभावना की कहीं मेरा ठोड़ ठिकाना लगा देंगे आखिर मैंने अपनी नाक और आखो को कुछ अधिक सजग और तेज कर लिया बस ऐसा करते ही मुझे हर नौजवान की नजरों में अपने लिए विशेश संकेत दिखने लगे और उनकी बातों में विशेश अर्थ और आमिंतरन की गंधाने लगी तभी भिड़ गया शिंदे उसके तो संकेत भी बहुत साफ थे निवंतरन भी बहुत खुला लगा किसमत ने 56 पकवानों से भरी थाली मुझे भुक कड़ के आगे परोसकर रखती है सो मैंने ना उसका आगा पीछा जानने की कोशिश की और ना अपना आगा पीछा सोचने की बस आख मूदी और प्रेम की डगर पर चल पड़ी हर प्रेम की शुरुबात करीब करीब एक सी होती है प्रेमियों को वे सारी बातें चाहें जितनी रोमांचकारी और गुदगुदाने वारी लगें देखने सुनने वालों को बड़ी उबाउ और सपाट लगने लगती हैं शा में हमारी किसी रैस्त्रा के नीम अंधेरे कौने में बीती तो कभी बाग के जुर्मुट के बीच कभी हम आपस वे उंगलिया उलजाये रहते तो कभी वे मेरी लटो से खिलवार करता रहता एक बार उसने कभीता में मेरे बालों की उपमा बदली से दे दी बस फिर क्या था मैं जब तब गोदी में रखे उसके सिर पर जुक कर बदली चितरा देती और वे उचक कर ये क्या आपकी आखों में तो एव विश्वाष उभर आया मैं समझ गई एक सीनियर अधिकारी और ऐसी छिचोरी फिल्मी हरकतें पर सच मानिये अब भी मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि यहां के हर पुरुष के भीतर एक ऐसा ही फिल्मी हीरो आसन मारे बैठा रहता है और जब तक वे पूरी तरह त्रप्त न हो जाए मरता नहीं उम्र के किसी भी दोर पर उस समय चाहें वे छे बच्चों का बाप ही क्यों न हो जड़ा सा मौका मिलते ही भर भड़ा कर जाग उठता है और पूरी तरह अपनी गिरफ्त में जगर लेता है फिर तो बड़ी बड़ी तोपे तक ऐसी बचकाना और बेवकूफाना हरकते करती हैं कि बस तौबा ना कोई शर्म ना उम्र का लिहाज आज कल की लड़कियों ने उस राज को अच्छी तरह समझ लिया है पर मैं तो उन बेहनों को साफधान करना चाहती हूँ जो शादी के पहले ही से उस हीरो के चंगुल में आकर अपने को चौपट कर लेती है हाँ तो मैं पूरी तरह शिंदे मई हो गई पर तभी एक भयंकर जटका लगा बलकी कहूं कि जो लगा उसके लिए जटका शब्द हलका ही है मालूम पड़ा कि शिंदे की एक अदद बीवी है जो पहली बार पुत्रवती बन कर पांच महीने बाद अपने मैके से लोटी है यानि एक अदद बीवी और एक अदद बच्चा मुझे तो सारी दुनिया ही लड़ खडाती नजर आने लगी लगा मैं बहुत बड़ा धोका खा गई हूँ मेरे भीतर गुसा बुरी तरह बल बलाने लगा बीवी बच्चे के रहते मेरी और प्रेम का हाथ बढ़ाने का मतलब मैंने जब भी उससे घर और घरवालों के बारे में पूछा वे तीन-चार शेर दोहरा दिया करता था जिनका शाबदिक अर्थ होता था मेरा ना कोई घर है, ना दर, ना कोई अपना, ना पराया इस जमीन और आस्मान के बीच मैं अकेला हूँ, बिलकुल अकेला जानती ही होंगी कि इस उम्र तक शादी ना होने पर लड़कियों में एक खास तरह की हडबडाहड आ जाती है चाहती हैं, जैसे भी हो, जल्दी से जल्दी प्रेमी को पूरी तरह कबजे में करके पती बना कर अपनी टेंट में घोस ले मैं भी इसी नेक इरादे से लपक रही थी, कि बीच में ही ओंधे मो गिरी पर गिरने नहीं दिया शिंदे ने, हाथो हाथ जेल लिया उसने बिना किसी बात को मौका दिये, मुझे बाहों में भर लिया और धुआधार रोने लगा पिता के दवाब में आकर की हुई शादी, मेरे जीवन की सबसे बड़ी ट्रेसजी बन गई बीबी के रहते हुए भी, मैं कितना अकेला हूँ दो अजनब्यों की तरह एक छट के नीचे रहने की यातना ऐसी ऐसी बातों के ना जाने कितने टुकडे आसों से भीग भीग कर टपक रहे थे मेरा विवेक मुझसे संकल्प करवा रहा था कि लोट जाओ, इस दिशा में अब एक कदम भी मत बड़ो मैं रो रोकर अपना संकल्प दोरा रही थी, वैं रो रोकर अपना दुख दोरा रहा था इसी तरह हम दो तीन बार और मिले, वही बाते, वही रोना मैंने सोचा था कि आसों के साथ मैं अपना सारा प्रेम और गम भी भादूंगी और हमेशा के लिए अलविदा कहकर लौट जाओंगी पर हुआ एकदम उल्टा आसुओ के जल से सिच कर प्रेम की बेल तो और जादा लहलाहा उठी अब देखिये ना मीरा का पद असुवन जल सीज सीज बच्पन से पड़ा था पर हम सबकी ट्रेजडी यही है कि स्कूली शिक्षा को जीवन में गुनते नहीं शिक्षा एक तरफ जीवन एक तरफ और इसलिए ठोकर खाते हैं यही हुआ उसका दुखी और देनिये चहरा देखकर मेरे मन में प्रेम का जौर उमरने लगा उसके आसुओं ने प्रेम को इतना गीला और रप्टिला बना दिया कि वेवापस मुणने को तैयार मेरा पैर अपने आपको स्वाहा करने के लिए आगे बढ़ गया शिंदे इस मैदान का पक्का खिलाडी था मेरे असमंजस और दुविदा को चट भाप गया केवल भापी ने गया वरन उसने यह भी मैसूस कर लिया कि बीवी की उपस्थिती से हमारे प्रेम में अपात कालीन इस्थिती पैदा हो गई है अब यदि इसे बचा कर रखना है तो प्रेम करने के तरीके में एक क्रांती कारी परिवर्तन लाना होगा बिना उसके मामला चलने वाला नजर नहीं आ रहा था रैस्तरा और बाग बगीचों के बीच तो यह परिवर्तन आने ही सकता था इसलिए बड़े शिद्दत के साथ एक कमरे की तलब महसूस होने लगी तीन चार कमरा मुलाकातों में ही मैंने समझ लिया कि इन मुलाकातों के कारां उसके भीतर किसी तरह का अपराद बोद या कुछ गलत करने का भाव लेश मातर भी नहीं है वे कापी तरप्त और छका हुआ लगता था मुझे समझते देर नहीं लगी कि शरीर के इस्तर पर भी मैंने अपने को उसके लिए अनिवार्य बना लिया मुझे पक्का विश्वास हो गया कि मेरा ये समर्पन तुरुप के इक्के की तरह कारगर सिध होगा और बाजी मेरे हाथ निश्य ही इन मुलाकातों ने मेरे प्रेम को बड़ी मजबूत बैसाखिया थमा दी और मेरे लड़ खड़ाते कदम फिर जम गए वे मेरे साथ भविश्य की योजनाय बनाता पर उन्हें अमल में लाए तब तक के लिए एक मौन समझाता हम लोगों के बीच हो गया अपना शरीर अपनी भावनाए उसने मेरे जिम्मे कर दी और घर, बच्चा, बुड़ा बाप और सारी पारिवारी खिच-खिच बीवी के जिम्मे इस बिवाजन में मैं कुछ समय के लिए परंपरसन योभी इस उम्र में आदमी को सबसे ज़्यादा भरोसा अपने शरीर पर ही होता है शरीर पालिया, समझो दुनिया जहान हतिया लिया उपर से मुझे वे कभी बातों से तो कभी कविताओं से समझाता रहता कि मन और शरीर की पवित्र भूमी पर ही असली प्रेम पनपता है घर की चार दिवारी के बीच निरंतर होने वाली खिच-खिच में तो वे मरता ही है मैं समस्ती रहती और अपने को बहुत पुकता जमीन पर महसूस परती वे बाते ही ऐसी करता कि संदे की कोई कुझाईश नहीं छोड़ता मुझे पूरा विश्वास था कि एक दिन वे खूटे से उखड़कर मेरी गिरफ्त में आ जाएगा बीबी की याद और बात से ही शंदे अपना चहरा एकदम मायूस बना लेता और बिना कहे ही मेरे दिमाग में क्या बठाने की कोशिश करता कि बीबी बनते ही और अधबहुत उबाओ और त्रास दायक बन जाती है कि रिष्टों में बनते ही प्रेम नीरस और बेजान हो जाता है कि सच्चे प्रेमियों को तो हमेशा मुक्थी रहना चाहिए बीबी बनने की ललत जब तब मेरे भीरत भीतर जोर मारती थी सच बात है मुझे तो घर ही चाहिए था पती भी और बच्चे भी पर उसे तो जैसे बीबी नाम से चिड़ी हो गई थी कभी कभी तो वे अपने बीबी के करकर्ष सुभाव और तुनक मिजाजी की बात करते करते रोतक पढ़ता तब मैं लपक कर उसे बाहू में बढ़ती अपने होटों से उसके आसू पहुंसती और उसे होसला मनाती कि जल्दी ही हम कुछ ऐसा करेंगे कि वे उस दुख से मुक्त हो कि मैं उसे एक सही सुख़द जिन्दगी दूँगी यह अश्वाशन उसके लिए कम मेरे अपने लिए जादा होता था दिन सरकते जा रहे थे और अपने प्रेम करने के तरीके में क्रांती कारी परिवर्तन लाने के वाबजूद इस्तिती जहां की तहां थी यानि कि मैं अपने होस्टिल के कमरे में बन शिंदे अपने बीबी की मुठी में आज सोशती हूँ तो अपने पर ही सौसो धिकार के साथ अशर्र भी होता है कि कैसे मेरी पुद्धी पर ऐसा मोटा परदा पढ़ गया था कि यह भी नहीं सोश सकी कि उसकी बीबी भी आखिर मेरी तरह ही एक इस्त्री है अपने पती के छलावे और मकारी की शिकार पर नहीं यह तो तब समझ में आया जब उसकी मकारी ने मुझे भी तबाही के कगार पर लापटका तभी तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं जब तब वहाँ उपस्थे तोकर उसके तरास को इतना बढ़ा दूँ कि वे खोधी इस अपमान जनक इस्तिती को नकार कर अलग हो जाए रकीब को सामने देखकर अच्छो अच्छो की होसले पस्थ हो जाते हैं फिर अपमान और अपेक्षा की आग में जुलसी इस औरत का होसला ही क्या होगा और यही सोच कर आखिर में एक दिन शिंदे के घर जाधम की एक सोहागिन औरत की सारी नियामतो जाने की बोड़े ससुर के वरधस्त की छत्र छाया और बच्चे के पोतड़े के वंदन बार के बीच दूदो नहाई पूतो फली भाव से फेक कुर्सी पर विराजमान थी मुझे देखकर उसके चहरे पर किसी तरह का कोई विकार नहीं आया विकार तो मुझे देखकर शिंदे के चहरे पर आया जिसे उसने थोड़ी सी कुशिश कर करे अफसरी नकाब के नीचे ढख लिया दफतरी भाषा में दफतरी बाते करके उसने मुझे चलता किया पर बाहर निकलते समय हाथ दबाकर लाड में लिप्टी हलकी सी फटकार के साथ शाम को कमरे पर आने का निमंतर भी दे दिया मैं उसकी बीबी को तरस्त करने गई थी पर खुद ही तरस्त और पस्त होकर लोटी मुझे आश्यार्य हो रहा था कि ये औरत है ये मांस का लोदा इसका आदमी तीन साल से एक दूसरी लड़की के साथ मस्ती मार रहा है और उसे ना कोई तकलीफ ना कस्ट मैं इसकी जगे हूँ तो शायद एक दिन भी इस तरह की अकमान जनक इस्तिती को बदाश्ट न करूँ इसके शरीर पर चमनी लिप्टी है ये गैंडे की खाल ये तो मुझे बहुत बाद में अपने अनुभब ने सिखाया कि अधिकतर शादी शुदा ओड़तें ऐसी होती हैं जिनने अपने घर की दिवारों से बेशुमार लगाव होता है इतना जादा कि धीरे धीरे उन दिवारों को ही अपने शरीर के चारों और लपेट लेती हैं फिर मान अपमान के सारे हमले उनसे टकरा कर बाहर ही धेर हो जाते हैं और वे उनसे बे असर सती सादवी सी भीतर सुरक्षित बैठी रहती हैं शाम को शिंदे मुझ पर एकदम बरस पड़ा कि मैंने उसके घर आने की मुर्ख था क्यों की कितना चौकस रहना पड़ता है उसे हर समय जिससे उसकी बीबी को इस परसंग की हवा भी न लग सके वरना तो वे शुपन खा की तरह ओफिस परिवार और सारे शहर में मौका लगा तो मेरा जोटा पकड़ कर सड़क पर जूते लगवाएगी और बड़ी चालाकी से उसने मेरे मन में अपनी पतनी के लिए जिसे व्यकसर कोतवाल कहता था धेर सारी नफरत और आक्रोश भर दिया साथ ही जल्दवाजी करने की अपनी नादानी भरी मूर्खता पर मुझे बेहर शर्मिन्दा भी किया देखा आपने कि कैसे शातिराना अंदाज से पुरुश नफरत और गुस्ते की सुई अपनी और से सरका कर दोनों औरतों की और घुमा देता है वे ही आपस में लड़े बिड़ें, कोसे, गलियाएं और वे जो असली कुनागार है अपने पर आच आए बिना आराम से दोनों का सुख भोगता रहे वे समझाता कि सह जीवन का मधूर्तम पक्ष तो हम होगी रहे हैं, मैं क्यूं बेकार में शादी ब्या और घर में चकड़ कर इस मधू संबंद का गला घुटना चाती हूँ और इसी चक्कर में वे मधू उडेलती हुई, तीन चार फड़कती कविताएं मेरे नाम ठोक देता मेरे कंदों पर इस सी पुरुष के संबंदों को एक नई दिशा देने का दाइत्व है अगली पीडी अधिक स्वस्त अधिक मुक्त जिन्दिगी जी सके उसके लिए हमें पहल करनी होगी एक उधारन रखना होगा चाहें उसके लिए हमें खाद ही क्यों न बनना पड़े शिंदे तो ये बाते जाड़कर मजे से अपनी बीबी का बगल गीर हो जाता और मैं असली अर्थों में खाद बनी अपने कमरे में सर्ती रहती तभी शिंदे का तबादला हो गया मैं एक बार फिर डगमगा गई मुझे लगा कि बस अब ये मेरी जिंदिगी से निकला पर उस समय तो बस शिंदे में ही प्राण बसते थे लगता था उसके बिना जी नहीं सकूंगी गलत सही की समझ ही कहां रह गई थी मैं उसे पाना चाती थी और वे मुझे खोना नहीं चाता था उसके साथ होटल में गुजारे वे दिन मैं तो भूली गई कि हम दोनों के बीच कोई तीसरा भी है तबियत एकदम लहलहा उठी इस बार उसने बकायदा योजना बनाई कि पतने को अब यहां न बुलाकर उसके पिता के घर भेज देगा और धीरे धीरे उसे कानूनी कारवाई करने के लिए राजी कर लेगा यदि नहीं हुई तो मजबूर करेगा बातों का तो वे बाच्छा था ही पत्र लिखने में भी उसे उनी कमाल हासिल था शरीरों में जो दूरी आ गई थी उसे वे पत्रों की भाषा से पाटता रहता पत्रों में मुझे वे दिव्य प्रेम का दर्शन समझाता मेरे जनम दिन पर अपने इसी दिव्वे प्रेम में डुबो कर उसने एक खुबसूरत सा तौफा मेरे लिए भेजा कभी वे चांदनी रात के गीत लिख कर भेशता तो कभी साथ बिताएं मदूर छडों की याद को ताजा करने वाली कभी ताएं उसने आखों में सच मुझ के आसू भर कर कहा मैं ही शिंदे की प्राण हूँ शिंदे की प्रेणा हूँ घर परिवार क्या तिरे शिंदे का जो कुछ भी है और वही तो असली शिंदे है वे उसने मुझे पूरी तरह सौप रखा है और तुरंत उसने अपनी बात का पिर्मान पेश कर दिया, मुझे समिर्पित किया हुआ अपना नया कविता संग रहें, हाथ से लिखा हुआ था प्राण को, उसकी प्रेणा और प्राण बनने का हश्र यह हुआ, कि वह तो दिन दूना, रात चोगना फलता फूलता रहा, धन यश, सफलता, मान सम्मान, सभी का मालिक और मैं भीतर ही भीतर जुलसकर काट का कुंदा हो गई, सब और से मरी, मुर्जाई, तूटी और पास्त, मैं समझ गई, कि मैं बुरी तरा ठगी गई हूँ, धीरे धीरे उम्र की बडोतरी, आफिस और दुनियादारी की निरंतर, ब और मजमून मौसम के सर्द गर्म होने पर आकर टिक गया, आठ साल तक चलने वाला प्रेम बसंग महज एक खिलबार था, जिसकी बाजी बड़ी होश्यारी से शिंदे ने बाटी, प्रमजाल के कटते ही नजर साफ हुई, तो बाजी में बटे हुए पत्तों का यह नशा रह रहकर मेरी आखों में उभरने लगा, तुरुप का इका यानि घर उसके पास, तुरुप का बाश्या यानि बच्चा उसके पास, तुरुप की बेगम यानि बीबी और प्रेम करने के लिए प्रेमी का उसके पास, तुरुप का गुलाम यानि नौकर चाकर गाड़ी बंगल उसके पास लबो लुबाब यह की तुरुपके सारे पत्ते उसके पास और मुझे मिले उसके दिये हुए छक्के पंजे यानि तोटकों की तरह पोडिया में बंदे दाशनिक लफाजी में लिप्टे हवाई प्यार के चंद जुमले इन टट कुझिया पत्तों के सहरे में समझ का संतोष करती मन बहुत घबरा था तो उसी पूच से हवा करके उसके साथ बिताए मदूर छडों पर जमी समय की धूल उड़ा कर कुछ समय के लिए अपना खालीपन भर लेती निहायत हावाई बाते पल्ले से बांदे मादे मैंने अपने जिंदिगी को बरबादी के क जगार पर लापटका था अब चाहती हूँ ठेट दुनियादारी की बाते अपनी हजार हजार मासूम किशोरी भेनों के पल्ले से बांदू जिससे वे मेरी तरह भटकने से बच जाएं इस देश में प्रेम के बीच मन और शरीर की पवित्र भूमी में नहीं ठेट घर की उपजाओ भूमी से ही फलते फूलते हैं भूलकर भी शादी शुदा आदमी के प्रेम में मत पढ़िये दिव्वें और महान प्रेम की खातिर वीविवच्चों को दाप पर लगाने वाले प्रेम वीरों की यहां पैदावार ही नहीं होती दो नावों पर पैर रखकर चल मन भर गया तो लोटकर अपने कूटे पर ना कोई डर ना घोटाला जब प्रेम में लगा हो शादी का ताला धन्यवाद